वाहे गुरुजी का खलसा वाहे गुरुजी की फते गुरु प्यारी गुरु सवारी परमसतकार जोकसा संग जी ओ आज दास महापुर्खन दे निर्मोलक बचन ये जो कथा बचार चल रही है इस ते अगले बचारां दी जो कड़ी है दास आप सारिया संगताना संजा करता है पहला अनमोलक बचन मापुर्खन दास मापुर्खन दास मेंशा जाचक बान के वाहिगुरू जी दे दरते खड़े मांगदे रहना है ते मांग बेच दावे दी आँच तक नहीं रखनी क्यों क्यों के दावे दाचन होता है इस करके माप पुरकेंदिया कि अगर परमेशर्द दर्तों तक के भी पैन ताम ये इसनो रबदी मेहर ही समझना चाहिए है तो दूसरा बजन माप पुरकेंदा है कि जिस तरह दा बरतारा तुसी दूजिया ना करूंगे ते जिस माप पैमाने नाड दूसरा नू नपांगे उसे पैमाने नाड केंदे तुसी भी नपे जाओंगे सो तीसरा बजन माप पुरकेंदा है कि करन हार करतार कोड जान दा फैंसला केबल करतार नहीं करना है फिर संसार दे अंदर किसे होर बढ़के दी मताजिदी की जरूरत है पाब की कोई जरूरत नहीं है क्यों ज़द साड़ा फैंसला वाही गुरू दे हाथ जाया वाही गुरू ने करना ते किसे दी गलामी महताजिदी कोई लोट नहीं है तीसरा वचनमा परखानदा है के जड़े प्रेमी जिउदे जी वाही गुरू जी दे दरते परवान हो जानदे ज़ेडे प्रेमी जिउदे जी प्रमेशर दे दरते परवान हो जानदे ज़ेडे प्रमेशर दे दरते परवान हो जानदे ज़ेडे प्रमेशर दे मेलना दे ब क्नुखाना हें, ती द्रिष्टी ख़ुष्टी कार्णा, ती ख़ुष्टी ख़ुष्ट कार्ण्छ अगला बुझा पुर्णा पुरुष्ट ग्नान, इत्या इति-ध़। नाम अरदन लेई शोब कर्म पहली जरूरत है शोब कर्म तो बिना नाम नहीं जब आ जा सकता। तो अगला वज्ञ में प्रुफंदा है गा कि जा साइं रिदेदी शिमर्ती बैच नवास नव पाले ता तक खाना पीना फसाण खैड़ना इस सब पजूल अब जो तो नाम हिर्दे दे बचे टेक जावे फिर खाना पीना हसना खेड़ना किसे सैज दे अंदर होवेगा ते खाना पीना हसना खेड़ना फिर बिगनकारी नहीं होवेगा जो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा फजूल गला जिमें लोकां दी उस्तती निंदिया मान दी चंचलता आदे नार सरते पार चड़ता हैगा ते इस नार मान थोता ते फिर मेडा हो जानता है सो इस तो अगला बचनमा पुर्खंदा हैगा के सरजन हर परमातमानों जाद रखंदे नार सरजन हर परमातमानों हमेशा जाद रखंदे नार नफ़ा ही नफ़ा है जे इस जानम पेच मुक्ती ना होई ता भी सिमरन द्वारा जिड़ा लाहा हुंदा है हमेशा जमा हुंद पर अकठा होके फिर पराणी दी कल्यान हो जान दी या। बहुत बड़ा बचना माँ पुर्खांदा है। अगला बचना माँ पुर्खांदा है के मन मतिया पराणी दा मान जेडा बड़ा ग्यान शान दा है। कठा बख्यान भी करदा है पर जो को जो बोलदा है वो गल्ती ही गल्ती होंदा है। ते मान दा चकाओ फिर गल्ती बल हो गया तफिर उस दा बोल गल्तिया दे नाड़ी लिबड़े रिंदा है। क्यों जोड़े मन मतिया पराणी होंदे है। उन्हां दा मन बहुत ज़्यादा ग्यान शान दा। मापरकें दे दर्शन गल्ला भी करदा हैगा। पगती ते करम दे सूल भी बोलता हैगा। कथा बख्यान भी करदा हैगा। पर वो जो कुछ बोलता हैगा वो गल्ती ही गल्ती होंदी है। जे कर मन दा चकाओ गल्ती बल एक बार हो गया। फिर उस दा बोल हमेशा गल्तिया दी बेची ही फिर लिबड़े आरेंदा है सो अगला बजन माँ पुर्खादा हैगा कि मन दा अपे बेच आप ओना मन दा अपे बेच आप ओना बहुत कठन होंदा है इस करके गुरू दी मत नसार नाम ते सिफ्थ सलार नाड मन अपने आप बेच टेकदा है अगला बजन माँ पुर्खादा है कि बबेच ग्यान ही आत्मानू परमात्मादे नाड मेल करोंदा पसीला बनदा है इस ग्यान गुरू पक्षदा है इस दे नाड फे सत संतोख दया तर्मती इर्ज इस जड़े गुण वहना फेर इस दे सहाई के गुण बन जान दे या अगला बजन माँ पुर्खादा है कि त्रिशना एक ऐसी पोखवा जड़ी प्राणी नू अंदरो अंदरी साड दी रें दी या ते पेखता आरं करन दे नाल भी इत्रिशना बद दी जान दी या ते फेर हमेशा दुख दाती रें दी या सो अगला बजन माँ पुर्खादा है कि वे चाहे कोई पेखता रही हो बे जंगरेश दी माया कठी करन दोना नों ही चूठदा सहारा लेना पेंदा हैगा अगर एक बार माया आ गई फेर जड़ी इनसान दी रुचिया उपोगावल हो जान दी या ते पोगादा रास फेर बकारा नों ही बुदांदा है सो अगला बजन माँ पुर्खादा हैगा जो सेज सुवा अंदर प्राप्तवा उदे बेची हमेशां बरतना हैगा पेखते पेखनू कल्यान कारी ना समझो ग्रेस्त दे अतीतनू सम करो ऐसी कार तारन करो जो हमेशां कल्यान कारी होवे सो अगला बजन माँ पुर्खादा हैगा के बोतियां स्यान पानाल मननू मैर लग दिया ते मन अब मानी हो जान दा हैगा ये नेरी बाल दी खाल लोन बडाई हो जान दा हैगा जैसे हो तैसा बरतो दिखावा ना करो दिखावा चूटनू टकदा हैगा ते गंदनू टकना कोई स्यान पदी गल नहीं है सो गो बिमारी पैदा करन दा कारन बन दा हैगा सो अगला बजन माँ पुर्खादा है के वही गुरू हाजरा हजूर है उस दी हाजरी दे असास दे बिच हमेशां रहो दुख सुखते लूड बिले उस दे अगे हमेशां अरदास बेंतीर करो सो दास इन्ने ही बचन माँ पुर्खादी संजे करदा होया खेमा दा जाच कहाजी वह याँ ब्यांत पुलाच कहाँ दी खेमा बक्षनी सो फते बलाओ वाहे गुरू जी का खलसा वाहे गुरू जी की फते